हाय दोस्तों, आज की मूवी का नाम है the kiss of the devil. एक vampire love story explain करने जा रही हूँ। आज का टॉपिक थोड़ा डिफरेंट है, लेकिन काफ़ी इंटरेस्टिंग मूवी है। मूवी की शुरुआत में हम एक लड़की जॉना को देखते हैं, जो एक रोमांटिक मूवी देख रही थी। उस मूवी को देखकर वो मिस काफ़ी लोनली फील करती है। सुबह उसकी मेड घर पर आती है और वो भी एक vampire है, लेकिन उसे इंसानों का खून टेस्टी नहीं लगता, इसलिए वो जानवरों को अपना शिकार बनाती है। वो ज़मीन पर पड़ा खून साफ़ करती है। मतलब कल जॉना ने डिनर में कुछ खूनी सूप पिया था। फिर हम जॉना को एक शॉप में देखते हैं और वो एक नई मूवी की डीवीडी लेने आई है, जहाँ उसकी नज़र पाउलो से टकराती है। पाउलो एक राइटर है। बाहर बारिश की वजह से जॉना वहीं रुक जाती है। पाउलो को उससे बात करने का मौका मिल जाता है और वो उसे एक ड्रिंक के लिए पूछता है, लेकिन वो अनजान है कि जॉना को खूनी ड्रिंक पीना पसंद है। वो दोनों एक साथ ड्रिंक करते हैं और एक दूसरे के बारे में पूछने लगते हैं। जॉना बताती है कि उसे एक रेयर स्किन प्रॉब्लम है। वो सनलाइट में बाहर नहीं निकल सकती। वो उसे अपने घर ले आती है और दोनों मूवी देखते हैं। पाउलो उसे किस करने लगता है, लेकिन जॉना उसे रोक देती है और जाने को कहती है। लेकिन बाद में जॉना को काफ़ी बुरा लगता है कि उसने पाउलो को जाने दिया। अगले दिन पाउलो जॉना को फ़ोन करता है और कहता है कि आज रात को उसका बाद में वेट करेगा, लेकिन जॉना वहाँ नहीं पहुँचती। पाउलो उसके घर पहुँच जाता है, लेकिन जॉना डोर को आधा ही खोलती है। पाउलो उसे समझाता है कि उसे जो भी बीमारी है, वो उसे शॉर्ट आउट कर लेंगे, लेकिन जॉना उसकी बात नहीं सुनती। पाउलो उसे दरवाजे से ही किस करने लगता है। जॉना उसके लिप्स पर ज़ोर से काट लेती है। पाउलो वहाँ से चला जाता है। अगले दिन वो फिर से जॉना को शॉप पर देखता है, लेकिन जॉना उससे बिना बात किए वहाँ से चली जाती है। वो फिर से जॉना के घर आता है और जॉना उसे अंदर आने देती है और फिर वो उसका हाथ अपने दिल पर रखती है और कहती है, देखो मेरा हार्ट ही नहीं है, मैं एक vampire हूँ। लेकिन पॉलो को उसकी बात पर यकीन नहीं होता। जॉना उसे अपने बेडरूम में लाती है और खुद को चेन से बांधने को कहती है। पॉलो उसे किस करने लगता है और एक्साइटमेंट की वजह से जॉना की आँखों का कलर चेंज हो जाता है और उसके vampire वाले दांत भी निकल आते हैं, लेकिन पॉलो उससे नहीं डरता। वो उसके हैंडकफ्स खोल देता है और उसके साथ इंटीमेट होता है, लेकिन जॉना उसे काट लेती है। अगले दिन जॉना पाउलो से कहती है कि वो उसके साथ रहने के लिए कुछ भी कर सकती है और अब वो उसी की तरह एक vampire बन जाएगा। जॉना पाउलो को अपनी दुनिया से इंट्रोड्यूस करवाती है और शिकार करना सिखाती है। फिर हम मिमी से मिलते हैं, जो जीना की सिस्टर है और उसका जो मन आता है और वो वो करती है। एक दिन वो जीना के घर आती है। जॉना को मिमी का यूँ उसके पास आना अच्छा नहीं लगता। मिमी बताती है कि वो वन वीक के लिए यहीं रहेगी। मिमी से बात करके पाउलो को वो एक नॉर्मल लड़की लगती है, लेकिन जॉना पाउलो से कहती है कि मिमी पागल है, तुम्हें पता चल जाएगा। मिमी जॉना से पूछती है, क्या तुम पाउलो से सच में प्यार करती हो? क्योंकि मुझे ऐसा नहीं लगा। अगर करती तो तुम उसे vampire नहीं बनाती। तुम्हें पता है कि हम वैम्पायर्स की लाइफ कितनी मुश्किल है। जॉना को मिमी की बातों पर काफ़ी गुस्सा आता है। पाउलो मिमी से कहता है कि हम किसी दूसरे घर में शिफ्ट हो सकते हैं, एक नई लाइफ शुरू कर सकते हैं। जॉना को ये आइडिया पसंद आता है। वह मिमी एक क्लब में जाती है और एक लड़के के साथ इंटीमेट होकर उसको काट लेती है और vampire बना देती है।
वहाँ पाउलो का एक एजेंट पाउलो से मिलने की कोशिश करता है और उसे पता चलता है कि वो कहाँ रह रहा है। वो जॉना के घर आता है और पाउलो और जॉना से मिलता है और पाउलो उसे अपनी लिखी हुई स्क्रिप्ट दिखाता है। एजेंट उसकी स्क्रिप्ट देखकर काफ़ी खुश होता है। वो वहीं ड्रिंक करते हैं और ज़्यादा ड्रिंक करने की वजह से एजेंट वहीं रुक जाता है। रात में जोना को सपना आता है कि किसी ने उस एजेंट को मार दिया है। जब वो सुबह उठकर देखती है तो उसे पता चलता है कि वो सपना नहीं था, एजेंट सच में मर चुका है और जोना ने ही उसे मारा था। वो इंसान को देखकर खुद पर कंट्रोल नहीं कर पाई और उसे लगता है कि ये सब मिमी के यहाँ रहने की वजह से हो रहा है कि वो खुद को कंट्रोल नहीं कर पा रही। वहाँ जब पाउलो शावर ले रहा होता है, मिमी उसके पास आती है और उसे किस करने लगती है। उसके बाद वो उससे कहती है कि तुम भी मेरे साथ इंटीमेट होना चाहते थे, वरना तुम मुझे मना कर सकते थे। वहाँ हम जेनिया से मिलते हैं जो कि एक vampire हेड है और एक थिएटर आर्टिस्ट भी। मिमी अपने साथ एक लड़की को लेकर आती है जो जेनिया की फ़ैन है, लेकिन जेनिया मिमी पर गुस्सा करती है और कहती है, उसने सौ सालों से किसी भी इंसान का खून नहीं चखा है और इतने लंबे समय तक खुद को काबू कर पाना काफ़ी मुश्किल होता है। मिमी उस लड़की के लिए पानी लेकर आती है, लेकिन वो ग्लास टूटा हुआ होता है, जिस वजह से उसके लिप्स से खून निकलने लगता है और खून को देखते ही जीनिया खुद पर काबू नहीं रख पाती और उस लड़की को मार देती है। मिमी जीनिया से कहती है, वो इस मामले को सुलझा देगी। जीनिया को बस इस शहर में उसके लिए घर ढूंढना है। वहाँ जोना और पाउलो बात कर रहे हैं। पाउलो मिमी के साथ इंटीमेट होने की वजह से काफ़ी गिल्टी फील कर रहा था और वो ये बात जोना को बता देता है। जोना को काफ़ी बुरा लगता है, लेकिन वो पाउलो से प्यार करती है, इसलिए उसे माफ़ कर देती है। वहाँ मिमी जब कार ड्राइव कर रही होती है, उसकी कार के सामने एक जानवर आ जाता है, जिसकी वजह से कार का एक्सीडेंट हो जाता है। मिमी बेहोश हो जाती है और जब उसे होश आता है तो सुबह हो चुकी थी और सनराइज की वजह से उसकी स्किन जलने लगती है और वो रेंग कर घर पहुँचने की कोशिश करती है। तभी वहाँ घर की मेड आ जाती है और उसे पता है कि मिमी एक बैड vampire है, इसलिए वो उसे मारकर गाड़ देती है और पाउलो जोना के साथ एक नए टाउन में रहने चला जाता है और ये मूवी यहीं पर खत्म हो जाती है।